हाय एवरीवन, तो आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका टाइटल है Operation Blackboard. इसको शॉर्ट फॉर्म में OBB बोलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं Operation Blackboard है क्या। Operation Blackboard is a centrally sponsored programme. तो ये जो है एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है, सेंटर के द्वारा चलाई गई स्कीम है। It was launched in 1987 in pursuance of NPE 1986। तो इसको लॉन्च किया गया था सबसे पहले 1987 में, लेकिन इसको लॉन्च करने की जो रिकमेंडेशन है वो 1986 की जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है जो राजीव गांधी गवर्नमेंट के टाइम पे आई थी उसमें इसकी रिकमेंडेशन दे दी गई थी। तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि जो NPE 1986 थी उसने इसकी रिकमेंडेशन दी 1986 में, और इसके एक साल के बाद ही 1987 में जो है इस प्रोग्राम को जो Operation Blackboard है इसको लॉन्च कर दिया जाता है। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि इस Operation Blackboard को लाया क्यों गया था, इसका पर्पस क्या था। The purpose of this scheme is to provide minimum essential facility to all primary schools in the country. तो इन्होंने कहा कि जितने भी प्राइमरी स्कूल है पूरी कंट्री में, पूरे देश में, तो उनको जो है प्रोवाइड की जानी चाहिए मिनिमम एसेंशियल फैसिलिटीज़, जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, जो न्यूनतम ज़रूरत की ज़रूरत की चीज़ें हैं, आवश्यक सुविधाएं हैं, जो बेसिक चीज़ें हैं वो जो स्कूलों में जो है प्रोवाइड की जानी चाहिए। मतलब जो चीज़ें ज़रूरी है बच्चों को पढ़ाने के लिए, जैसे ब्लैक बोर्ड हो गया, चौक, डस्टर और भी जो चीज़ें हैं जो हम आगे देखेंगे, तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है कंट्री के जितने भी प्राइमरी स्कूल है उनमें प्रोवाइड की जानी चाहिए। कोई भी स्कूल ऐसा नहीं होना चाहिए जिसमें ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है ये प्रेजेंट ना हो या फिर ये जो चीज़ें हैं ये उनको इन, उनके पास ना हो। तो इस Operation Blackboard को चलाने का जो मेन रीज़न था वो यही था कि जो प्राइमरी लेवल की एजुकेशन है पूरी कंट्री में उसको स्ट्रॉन्ग किया जाए, क्योंकि आपने देखा होगा कि NPE 1986 में भी इन्होंने जो है प्राइमरी लेवल की एजुकेशन के ऊपर फोकस देने के लिए कहा था, बहुत ज़्यादा ध्यान देने के लिए कहा था। क्योंकि अगर जो प्राइमरी लेवल की जो एजुकेशन होती है, जो फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ क्लास तक के बच्चों की एजुकेशन होती है, वो बहुत ही क्रूशियल स्टेज होती है, मतलब उसको जो है बेस माना जाता है। तो अगर बच्चों का जो बेस है वही स्ट्रांग नहीं होगा तो आगे चल के उनकी जो आगे की एजुकेशन है वो अच्छी कैसे हो पाएगी। तो इसलिए यहाँ पर जो मेन फोकस था 1986 की जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी थी उसमें भी यही कहा गया था कि जो प्राइमरी लेवल की एजुकेशन है उसको स्ट्रांग बनाया जाए ताकि जो बच्चे हैं आने वाली उनकी जो एजुकेशन है उसको भी इम्प्रूव किया जा सके। तो इसके तहत इन्होंने जो है Operation Blackboard में क्या कहा कि प्राइमरी स्कूल में जो है जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो सारी जो है प्रोवाइड करवाई जाए इस Operation Blackboard के माध्यम से। तो आप लोग यहाँ पे नाम से ही आपको पता चल रहा है ऑपरेशन का मतलब क्या होता है, एक बहुत बड़े लेवल पर जो है अभियान चलाया जाना चाहिए। और ब्लैक बोर्ड जो है किसी भी स्कूल का सिंबल होता है, चिन्ह होता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चिन्ह होता है, तो इसीलिए इस ऑपरेशन का नाम जो है Operation Blackboard रखा गया।
तो अब हम लोग देख लेते हैं मेन फीचर्स क्या है Operation blackboard के, इसकी विशेषताएं। तो यहाँ पर कौन कौन सी फैसिलिटीज़ देने की बात कही गई उनको देख लेते हैं। आपसे फीचर्स पूछे, फैसिलिटीज़ पूछे, बात एक ही है। तो सबसे पहले इन्होंने कहा two large room and one hall. तो प्रत्येक स्कूल के पास जो है दो बड़े बड़े कमरे और एक हॉल तो जो है प्रेजेंट होना ही चाहिए। इतना सा इंफ्रास्ट्रक्चर तो जो है हर एक स्कूल के पास होना ही चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने बोला टू टीचर्स होने चाहिए and at least fifty percent of the appointed teacher will be women. और उसमें से भी क्या है जो फिफ्टी परसेंट जो टीचर है वो वुमेन होनी चाहिए, महिला टीचर होनी चाहिए। मतलब अगर किसी स्कूल में दो टीचर हैं तो एटलीस्ट एक महिला टीचर तो होनी चाहिए। ऐसा इन्होंने इसलिए कहा ताकि जो लड़कियां हैं वो स्कूल में आ सकें, उनके जो एडमिशन का नंबर है वो इंक्रीज हो सके। नेक्स्ट इन्होंने कहा क्लासरूम मटेरियल प्रोवाइड किया जाना चाहिए प्रत्येक स्कूल में, जैसे chair, table, mats, black board, wall maps, globe, educational chart, chalk, duster etcetera, ये सारी चीज़ें जो है दी जानी चाहिए, स्कूलों में जो है मुहैया करवाई जानी चाहिए। ऐसा इन्होंने इसलिए कहा कि जो क्लासरूम है ताकि उसको जो है अट्रैक्टिव बनाया जा सके। मतलब जो बच्चे थे वो ज़्यादातर बच्चे स्कूल में जाते ही नहीं थे, तो क्लासरूम को जो है इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाया जाना चाहिए ताकि जो बच्चे हैं वो एटलीस्ट स्कूल में तो आए। जब स्कूल में आएंगे तभी तो वो कुछ सीखेंगे, जब स्कूल आएंगे ही नहीं तो वो क्या सीख पाएंगे। तो इसीलिए उन्होंने जो है wall maps, globe, educational charts, इन सारी चीज़ों को जो है यूज़ करने की बात कही। और इन्होंने ये भी कहा था कि चाइल्ड सेंट्रिक अप्रोच जो है हर एक स्कूल में अपनाई जानी चाहिए। मतलब बच्चे को ध्यान में रखते हुए ही जो सिलेबस है और ये जो बाकी की चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें जो है बच्चे को सेंटर में रख करके ही तैयार की जानी चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने कहा कि टीचर्स मटेरियल प्रोवाइड किया जाना चाहिए, मतलब जो सिलेबस होता है वो प्रोवाइड किया जाना चाहिए, जो नोटबुक होती है जिस नोटबुक से टीचर पढ़ाएंगे तो वो भी टीचर्स के पास जो है होनी चाहिए, तो वो, वो भी क्या है कि प्रोवाइड करवाई जानी चाहिए इस Operation blackboard के तहत। नेक्स्ट इन्होंने कहा necessary game material and musical instrument provide किए जाने चाहिए। इन्होंने कहा कि बच्चों को सिर्फ जो है किताबी कीड़ा नहीं बनाना है, सिर्फ और सिर्फ उनको किताबें ही नहीं पढ़ानी है, उनको जो है गेम्स और म्यूजिकल, म्यूजिक में इन सारी चीज़ों में जो है पार्टिसिपेट करवाया जाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा वो जो है स्पोर्ट्स खेलें। तो इसके लिए क्या है कि जो गेम्स का मटेरियल है, जो, जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है वो बच्चों को जो है प्रोवाइड किए जाने चाहिए स्कूल में। नेक्स्ट इन्होंने कहा प्राइमरी साइंस किट। अब क्या है कि बच्चों को जो है साइंस किट भी दी जानी चाहिए ताकि बच्चे जो है थोड़े बहुत छोटी छोटी चीज़ें सीख सके, उनसे एक्सपेरिमेंट कर सके, साइंस के बारे में थोड़ी ज़्यादा नॉलेज ले सके। नेक्स्ट इन्होंने कहा कि गुड वाटर सप्लाई जो है, गुड वाटर फैसिलिटीज़ दी जानी चाहिए स्कूलों में जो है, क्योंकि क्या है स्वच्छ पानी होगा तो वहाँ के बच्चे जो है बीमार नहीं पड़ेंगे, तो वहाँ पर जो है गुड वाटर सप्लाई भी होनी चाहिए। तो नेक्स्ट अब क्या होता है, 1992 में Operation blackboard में जो है संशोधन किया जाता है, मतलब इसमें कुछ चेंज किए जाते हैं, इसको जो है रिवाइज्ड और मॉडिफाइड किया जाता है Operation blackboard को। तो अब हम लोग देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से चेंज किए गए थे। तो सबसे पहले इन्होंने कहा expanding the scope of operation blackboard at upper primary level. इसको जो है एक्सपेंड किया गया अपर प्राइमरी लेवल तक, मतलब पहले इस Operation blackboard के तहत जो है फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ तक की क्लासेस आती थी, प्राइमरी लेवल की क्लासेस आती थी। अब इन्होंने बोला कि आप अपर प्राइमरी लेवल को भी इसमें जोड़ दीजिए, फर्स्ट से लेकर के एट्थ तक जो है, एट्थ तक की जो क्लासेस हैं, जो स्कूल हैं, उनको आप जो है कवर कीजिए Operation blackboard के तहत। नेक्स्ट इन्होंने बोला as per enrolment requirement providing three rooms, one hall and three teachers in primary schools. तो पहले इन्होंने कहा था कि दो रूम्स और दो टीचर होने चाहिए, एक हॉल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे इन्होंने कहा कि तीन टीचर प्रोवाइड किए जाने चाहिए अगर बच्चों की जो संख्या है वो स्कूल में ज़्यादा है, और जो है तीन ही टीचर प्रोवाइड किए जाने चाहिए प्राइमरी लेवल के स्कूलों में, और एक हॉल होना चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने कहा अपर प्राइमरी लेवल के लिए, तो अपर प्राइमरी लेवल में इन्होंने कहा कि एवरी सेक्शन और क्लास, मतलब प्रत्येक क्लास के लिए जो है should have at least one room and one teacher. प्रत्येक क्लास के लिए जो है एक टीचर होना चाहिए और उनके पास जो है एक रूम होना चाहिए। मतलब मान लीजिए कि सिक्स से लेकर के एट्थ तक जो है तीन कमरे होने चाहिए, तीन ही टीचर होने चाहिए, हर एक क्लास के ऊपर जो है एक टीचर और एक कमरा होना चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने कहा providing library and essential teaching equipments. तो अब जो है लाइब्रेरी भी प्रोवाइड की जाए बच्चों को पढ़ने के लिए जो है, और उसमें जो है जो बुक्स होती हैं वो भी प्रोवाइड की जाए, और एसेंशियल जो टीचिंग इक्विपमेंट्स होते हैं उनको भी प्रोवाइड किया जाना चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने बोला separate toilet facilities for boys and girls. अब जो है जो लड़कियां और लड़के हैं उनके लिए अलग अलग से जो टॉयलेट है वो तैयार किए जाने चाहिए, सेपरेट टॉयलेट्स होने चाहिए स्कूलों में, प्रत्येक स्कूलों में लड़कियों और लड़कों के लिए। नेक्स्ट इन्होंने बोला covering operation blackboard with special emphasis on school in S C S T areas. इन्होंने बोला कि जो S C S T areas है, मतलब जो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब वाले एरिया है, उनके ऊपर स्पेशल एम्फेसिस, स्पेशल ध्यान दिया जाना चाहिए Operation blackboard के तहत। तो मतलब वहां पर तो जो है ज़रूरत ज़रूर करके जो है जितना भी सामान है वो दिया जाना चाहिए इन एरियाज में, स्पेशली इनके ऊपर स्पेशल ध्यान दिया जाना चाहिए। नेक्स्ट इन्होंने कहा the central government would provide fund for teachers salary and equipments. अब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो प्रोवाइड करेगी टीचर्स की सैलरी और इक्विपमेंट के लिए जितना भी खर्चा आएगा, जो स्कूल में इक्विपमेंट चाहिए तो वो जो है सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी। तो ये थे Operation blackboard के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अच्छी लगेगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, share और subscribe जरूर कीजिए। मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.